ऐसा कैमरा मिलने वाला है जो गोप्रो को टक्कर देने वाला है। हेलो my YouTube family, तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope you all are good. तो आज हम करने वाले हैं एक 4K action camera की अनबॉक्सिंग, जो आप सभी के बजट के अंडर आने वाला है, एक बजट फ्रेंडली कैमरा है। तो वीडियो को स्किप आप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि कैमरे की प्राइस मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है जो लोग ब्लॉगिंग करने का शौक रखते हैं या फिर मोटो ब्लॉगिंग करते हैं। तो चलिए फिर बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है वो कैमरा जो मैंने अमेजॉन से परचेज़ किया है। तो जल्दी से इसकी करते हैं अनबॉक्सिंग और आपको दिखाता हूँ फिर मैं। 4K high definition sport cason CS6 action camera है, cason का है ये, cason CS6 model है इसका। और पैकिंग इसकी काफ़ी अच्छी है। सबको साइड में करते हैं ताकि आपको सही से इसके सारी एसेसरीज दिख सके जो जो इसके साथ आई हैं। ये कुछ पेपर है इसके साथ कि आपको कैसे यूज़ करना है करके, ये सारा इस पेपर में है। जो इसके साथ पेपर आएगा उसमें इसके सारे यूजेस और जो जो एसेसरीज इसके साथ मिली हैं उनको कैसे यूज़ करना है वो भी इस पेपर में है। तो आपको कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है कि आप कैसे इसको यूज़ करेंगे। ये इसका इनवॉइस है, तो इनवॉइस के बारे में हम वीडियो के एंड में बात करेंगे। इसको साइड करता हूँ अभी। तो सबसे पहले जो आपके इम्पोर्टेंट होने वाली है सबसे ज़्यादा वो है ये आपका कार्ड। ये 1 ईयर का वारंटी कार्ड है, इसका होना बहुत ज़रूरी है आपके 1 साल तक। और इनमें cason का आपका मतलब व्हाट्सएप का नंबर भी है ये, या फिर आप जो ऊपर ये बारकोड दिया हुआ है, ये बारकोड को आप स्कैन करेंगे तो आप इनके व्हाट्सएप ग्रुप में पहुंच जाएंगे, जहां पर आप अपनी प्रॉब्लम, कोई भी प्रॉब्लम कैमरे से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप उनसे अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। वो व्हाट्सएप ग्रुप में ही आपको तुरंत जवाब देते हैं, क्विक रिप्लाई करते हैं वो। तो ये है वो कैमरा, काफ़ी छोटू सा है और काफ़ी देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। और ये अभी केसिंग में है, ये वाटर प्रूफिंग केसिंग है इसकी। केसिंग से बाहर निकालते हैं बड़े आराम से। ये है वो कैमरा, बड़ा छोटू सा कैमरा है। और सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि इसमें ड्यूल डिस्प्ले है। जैसे आप अगर आप सामने का व्यू लेते हैं तो आप ऐसे करके कैमरे से आप वीडियो शूट करेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले पे आपको शो करेगा। और अगर आप सेल्फी में यूज़ करना चाहते हैं तो ये कैमरा आप सेल्फी में यूज़ करेंगे तो यहाँ पे एक छोटा सा डिस्प्ले दिया गया है जहाँ पे आपको अपना चेहरा, अपना फेस आपको दिखेगा। तो बहुत ही अच्छा कैमरा है। बाकी अब इसकी एसेसरीज हम देखते हैं, एसेसरीज में क्या क्या है। इसको हम वाटर प्रूफिंग केसिंग में फिर से डाल देते हैं। ये वाटर प्रूफिंग केसिंग बहुत ही अच्छा है, ये मतलब हर तरह से कवर है और वाटर प्रूफिंग केसिंग के साथ आप अपने हेलमेट के चिन माउंट में आप इसे माउंट कर सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है, कोई भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। बस एक प्रॉब्लम है कि वाटर प्रूफिंग केसिंग के बाद आप इसमें एक्सटर्नल माइक नहीं लगा सकते हैं और जो इंटरनल माइक है मेरे ख्याल से उसमें भी साउंड जाएगी नहीं, तो आपको एक अलग से मतलब वीडियो शूट हो जाने के बाद आपको एक अलग से साउंड डबिंग करना पड़ेगा। बस इसमें एक ये प्रॉब्लम है। बाकी अगर आप अंडर वाटर शूट करते हैं तो अंडर वाटर शूट में ये बहुत ही बेस्ट होने वाला है, बहुत ही अच्छा आपको रिजल्ट देगा, क्योंकि पूरा चारों तरफ से कवर है, एक भी बूंद पानी इस केसिंग के अंदर कैमरे तक नहीं पहुंचेगा। तो इसको रखते हैं अभी साइड में, इसको ऑन करके देखेंगे अभी बाद में। तो सबसे पहले हम इसकी एसेसरीज देख लेते हैं। एसेसरीज में ये मतलब अलग अलग तरह का, कई तरह का चिन माउंट दिया गया है। चिन माउंट है, हेलमेट माउंट है, बाइक के हैंडल पे आप माउंट कर सकते हैं, तो कई तरह का है। इसके बारे में जो भी है कि जो भी एसेसरीज, जितनी सारी एसेसरीज है आपको कैसे यूज़ करनी है, तो इसका एक अलग से वीडियो है इनके व्हाट्सएप ग्रुप पे, तो आप वहां से देख सकते हैं। बाकी हो सके तो मैं कोशिश करूंगा कि वो वीडियो का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूं, ताकि आप वहां से पहले देख लें कि कैसे कैसे इसकी एसेसरीज को यूज़ करना है और फिर आप इसको परचेस करें, ताकि आपको इससे मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। परचेस करने से पहले आपको पता रहेगा कि कौन सा एसेसरीज आपको कैसे यूज़ करना है। बाकी मेरे को तो नहीं पता था, मैंने पहले परचेस किया, उसके बाद इनके व्हाट्सएप ग्रुप पे मेरे को वीडियो का लिंक मिला, तो फिर मैंने वहाँ से देखा, उसके बाद मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये कुछ केबल टाई है, जैसे आप चिन माउंट, अच्छा ये केबल टाई आप इसमें लगाएंगे, हाँ। तो जैसे कि ये कैमरा था केसिंग में, ये वाटर प्रूफिंग केसिंग से मैं बाहर निकालूँ तो एक ये इसकी केसिंग है। ये केसिंग हेलमेट पे चिन माउंट पे लगाने के लिए है। इसमें आप कैमरा ऐसे फिट कर दें, ये फिट हो गया कैमरा इसमें। हालांकि इसमें कोई सेफ्टी है नहीं, लेकिन सेफ्टी तो इसमें आपको मिलेगी, वाटर प्रूफिंग केसिंग में आपको सेफ्टी मिलेगी, लेकिन ये खाली अंडर वाटर यूज़ करने के लिए है। बाकी ये जो केसिंग है जिसमें मैंने अभी कैमरा लगाया है, ये चिन माउंट में आपका आसानी से माउंट हो जाएगा और साइड से आप चार्जिंग केबल भी लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड आप मतलब निकाल सकते हैं, लगा सकते हैं, और साथ ही आप एक्सटर्नल माइक भी लगा सकते हैं। और इसको इस केसिंग से कैमरा निकले ना या कोई रिस्क ना रहे तो उसके लिए केबल टाई दी हुई है, आप केबल टाई को ऐसे करके माउंट कर सकते हैं। तो मैंने केबल टाई को पहले ही मतलब ट्राई करके चेक किया था, तो मैं आपको बता दूं ये केबल टाई है, मैंने इसमें लगाया था, तो आप ऐसे करके लगा सकते हैं। इसमें सेफ्टी काफ़ी अच्छी तरह से हो जाती है। ये इसमें लग गया, इसमें मैंने बैठा दिया है केसिंग में, केसिंग और कैमरा लेके पूरा इसमें कर दिया है, और आपको डिस्प्ले में भी कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं होने वाली है और काफ़ी अच्छे से सेफ्टी से फिर ये बाहर निकलता भी नहीं है, फिर ये ऐसे बाहर निकलेगा भी नहीं। तो काफ़ी अच्छा मतलब सेफ्टी पर्पस के मामले में दिया गया है केबल टाई का यूज़।
तो इसको कर देते हैं साइड। ये केबल टाई हो गई। ये कुछ स्ट्रैप दिए हुए हैं, ये स्ट्रैप शायद आपके बाइक पे लगेंगे कुछ ऐसा। तो ये वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे यूज़ करना है इन सब चीज़ों को। मैं एक एक चीज़ को पूरा डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, फिर आप भी बोर हो जाएंगे, तो इसलिए आप अलग से इस वीडियो में देख सकते हैं इन सब के बारे में। ये वाटर प्रूफिंग केसिंग का बाहर का कवर दिया है, ये कवर है जो कवर हम इसमें बंद करते हैं ना, गेट कह सकते हैं हम इसका कवर, ढक्कन। तो वो ढक्कन एक अलग से भी दिया हुआ है कि अगर आपका ये डैमेज हो जाए तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो और देखते हैं और क्या क्या चीज़ है। ये सब अलग अलग तरह के माउंट हैं कि कैमरे को आप किस तरह से माउंट कर सकते हैं। ये भी माउंट है, तो काफ़ी सारे माउंट दिए हुए हैं, मतलब आपको कुछ अलग से एसेसरीज को परचेज नहीं करना पड़ेगा। काफ़ी सारी एसेसरीज हैं, आपके काम की भी हैं, कुछ बिना आपके काम, मतलब जो आपके काम भी नहीं आएगी, कुछ ऐसी भी एसेसरीज हैं। ये देखिए कुछ स्ट्रैप दिया है। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी इसमें, ये रिमोट कंट्रोल है। मान लीजिए आपने ट्राइपॉड पे कैमरा आगे रखा हुआ है, आप उससे काफ़ी दूरी पे हैं और वीडियो शूट कर रहे हैं, आपको कैमरे को कंट्रोल करना है, तो आप कैसे करेंगे? तो आप इस रिमोट कंट्रोल के थ्रू करेंगे। बहुत ही आसानी से ऑन हो जाता है, कैमरा ऑन होगा और ये अपने आप ऑन हो जाएगा। कोई ब्लूटूथ का कोई इसमें रोल नहीं है। काफ़ी अच्छे से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी ईजिली यूज़ कर सकते हैं, कोई भी परेशानी आपको होने वाली है नहीं। ये भी एक तरह का माउंट है कैमरे का, जो जैसे कि आप बैग लगाते हैं या जैसे आपने बैग लगा रखा है या किसी भी स्ट्रैप में आपके ये ऐसे करके चिमटी टाइप में है, ये स्ट्रैप करके आप जैसे फंसा देंगे। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखा दूँ, जैसे ये आपने स्ट्रैप इसमें फंसा दिया और ये कैमरा आपका यहाँ पर है। ये तो टी शर्ट है, लूज़ है तो हिल रहा है, वरना टाइट कोई स्ट्रैप हो तो उसमें आप ये ऐसे चिमटी की तरह आप उसमें फंसा सकते हैं। और क्या है, और ये हाँ, इसके साथ एक्सटर्नल माइक आता है, वो भी मैं माइक अभी आपको दिखाऊंगा। अगर आप इसके साथ आने वाला माइक यूज़ नहीं करना चाहते हैं, आपके पास कुछ अपना पर्सनल माइक है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसका अलग से कनेक्टर दिया है, क्योंकि इसमें जो माइक लगता है वो उसका मतलब सी टाइप में माइक लगता है इसका, उसकी जो केबल है वो सी टाइप में है, तो सी टाइप की माइक आसानी से मिलती नहीं है, तो आप किसी भी तरह का माइक ले सकते हैं और फिर आप इसमें इस कनेक्टर के थ्रू आप अपने कैमरे में यूज़ कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। कई कैमरे में ऐसा होता है कि ये सब एसेसरीज अलग से हमें परचेज़ करनी पड़ती है, लेकिन इस कैमरे में इसके साथ दी हुई हैं। ये क्या है, ये इसका चार्जिंग केबल है, ये इसका चार्जिंग केबल है सी टाइप में। एडेप्टर इसके साथ नहीं मिलेगा, आप एडेप्टर अपने मोबाइल वाला भी एडेप्टर आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये केबल टाई है। और दूसरे साइड में भी कई तरह के माउंट हैं। मतलब आपको कैमरे के साथ एसेसरीज इतनी मिलेगी ना कि आप परेशान हो जाओगे कि इतनी एसेसरीज का मैं करूँगा क्या करके। बहुत सारी एसेसरीज हैं, ये सारे माउंट हैं, जितने भी हैं सारे माउंट हैं। तो अब बॉक्स हो गया है खाली। अब आप सोच रहे होंगे बॉक्स खाली हो गया है, लेकिन इसके साथ जो आने वाला एक्सटर्नल माइक है वो कहाँ है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ।
वो माइक में ये मेरा हेलमेट है थंडर का, स्टर्ट थंडर सीरीज़ का है। इसमें मैंने वो माइक लगा रखा है, अंदर चेक किया था मैंने माइक लगाकर, तो मैं माइक आपको निकाल के दिखाता हूँ। अगर आप इस तरह का कुछ हेलमेट परचेज करना चाहते हैं तो इसकी वीडियो मैंने अलग से अपने चैनल पर डाल रखी है, और ये चिन माउंट जो है इसकी भी वीडियो मैंने अलग से अपने वीडियो पे डाल रखी है। ऊपर से जो हॉन्क लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छा मतलब राइडिंग करने में मज़ा आता है। इससे पब्लिक जो रिएक्शन व्यू होता है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है। अगर आप इससे रिलेटेड मतलब कोई भी चीज़ परचेज करना चाहते हैं, चाहे हॉन्क, चाहे चिन माउंट, चाहे हेलमेट, इस तरह का कुछ, तो इसकी वीडियो मैंने अपने चैनल पे पहले ही दे रखी है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं और परचेज़ कर सकते हैं। साथ ही जो भी एसेसरीज़ मैंने ली है, मतलब चिन माउंट हो गया चाहे हॉन्क हो गया, उसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से परचेज़ भी कर सकते हैं। तो ये है इसके साथ आने वाला एक्सटर्नल माइक। काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है, वही चेक करने के लिए मैंने अपने हेलमेट में लगाया था इसको, और काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है। सी टाइप में है और वायरिंग भी बहुत अच्छी है, बहुत मजबूत है वायरिंग और फ्लेक्सिबल वायरिंग है, क्योंकि फ्लेक्सिबल वायरिंग का होना बहुत ज़रूरी है। जब वायरिंग अगर थोड़ी हार्ड होगी तो कटने का डर ज़्यादा रहता है, लेकिन इसमें ऐसा कुछ है नहीं। बाकी आप देख सकते हैं इतनी सारी एसेसरीज़ हैं, इतनी सारी एसेसरीज़ हैं। ये आपका अलग से कैमरा ये हो गया और वारंटी कार्ड, और साथ में लेंस को साफ़ करने के लिए कॉटन का दिया हुआ है कपड़ा, जिससे आप इसके लेंस को साफ़ कर सकते हैं। सिर्फ एक कमी मेरे को इसमें ये लगी, कमी मैं आपको बता देता हूँ, सिर्फ एक कमी मेरे को इसमें ये लगी कि एक नहीं दो कमी, मैं दो कमियों की बात करूँगा। दो कमी मेरे को इसमें ये लगी। पहली कमी, ये कोई कमी नहीं है, लेकिन मेरे को ऐसा लग रहा है कि अगर इसमें वाटर प्रूफिंग केसिंग के अंदर डालने के बाद, कैमरे को इसके अंदर फिट करने के बाद एक अलग से कुछ स्लॉट दिया होता जिससे हम एक्सटर्नल माइक को इसमें लगा सकें, अटैच कर सकें, तो काफ़ी अच्छा होता। लेकिन अगर वो होता उसमें हमें प्रॉब्लम भी होती है, अगर वो होता तो उसमें पानी जाने की संभावना ज़्यादा रहती, उसमें रिस्क ज़्यादा रहता। तो ये कोई कमी नहीं होगी, कमी तो सिर्फ एक है, वो कमी ये है कि इसके लेंस में कुछ प्रोटेक्टर टाइप में नहीं दिया है, कुछ प्रोटेक्टर एक कैप टाइप में दे दिया होता तो काफ़ी अच्छा रहता है, क्योंकि लेंस में फिर हमें बहुत ही ज़्यादा हिफाजत से हमें इसे रखना पड़ता है और यूज़ करना पड़ता है, क्योंकि लेंस में हल्की सी भी स्क्रैच नहीं आनी चाहिए। तो उसके लिए इन्होंने एक कॉटन का कपड़ा दे दिया है, क्लोथ, जिससे हम इसको लेंस को हम कंटिन्यू साफ़ करते रहें जैसे जैसे आपको यूज़ करना है। बाकी तो ये सारी एसेसरीज़ हैं। और रही बात इसकी प्राइस की, जिसका आप बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं इतनी देर से, तो इसके इनवॉइस को हम उठाते हैं और इसके प्राइस के बारे में बात करूं तो इसका प्राइस है 9253, 9253 में ये मेरे को पड़ा था। और इसके अगर जो प्राइस कॉस्ट इसका बॉक्स में लिखा रहता है, अगर हम उसकी बात करें तो शायद बॉक्स में ऐसा कुछ प्राइस इसमें लिखा है नहीं, लेकिन ये 10,000 से ऊपर का है। लेकिन अगर आप अमेज़ोन से इसे आप मंगा सकते हैं तो ये आपको 9253 रुपये का पड़ेगा। और बाकी यही है इनवॉइस में। ये आपके बजट में आने वाला है, 10,000 के अंदर बजट में 9253 रुपये में आपको एक ऐसा कैमरा मिलने वाला है जो गोप्रो को टक्कर देने वाला है। क्योंकि गोप्रो कैमरा जो है उसका बजट काफ़ी हाई है, बहुत ज़्यादा हाई है, हर कोई परचेज नहीं कर पाता उसको। और तो वो लोग क्या कर सकते हैं, वो लोग 10,000 के अंदर के रेंज में 9253, या हो सकता है कुछ प्राइस से 100-200 रुपये वेरी करे प्राइस, क्योंकि अलग अलग दिन में अलग अलग सीज़न में इसके प्राइस कुछ वेरी करते हैं। फ्लिपकार्ट पे कुछ अलग प्राइस होंगे, अमेजोन पे कुछ अलग है, इसकी जो ऑफिशियल साइट है उस पर प्राइस कुछ अलग होगा, लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं होगा, 200-300 रुपये 100 रुपये ज़्यादा से ज़्यादा इतना ही होगा। तो इतना मेरे ख्याल से कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, 100, 200, 300 रुपये कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है, ठीक है। लेकिन इतनी रेंज में आपको, इस रेंज में आपको इतना अच्छा कैमरा, ड्यूल डिस्प्ले स्क्रीन के साथ साथ ही इतनी सारी एसेसरीज और एक साल की वारंटी, मेरे ख्याल से और कोई कैमरा आपको ऐसा नहीं देगी। और इसको मैं लगभग एक महीने से यूज़ कर रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छा इसका मतलब रिव्यू, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस रिव्यू है वो काफ़ी अच्छा है इसके साथ, और कोई भी प्रॉब्लम मेरे को ऐसी हुई नहीं है। हाँ, एक और मैं इंपॉर्टेंट बात इसकी बताऊँ तो इसके साथ मेरे को दो बैटरी भी मिली हैं। ये बात मैं आपको बताना भूल गया। इसके साथ मेरे को दो बैटरी भी मिली हैं, जो कि एक बैटरी इसके अंदर मैंने डाल रखी है। ये यहाँ से कवर खुलता है इसका, ये यहाँ से इसका कवर खुलता है और बैटरी लगती है, तो बैटरी इसके अंदर लगा रखी है मैंने। मैं आपको इसको ऑन करके बता दूँ, ये ऑन करने के लिए बटन है ऊपर, ये आप ऐसे दबाए रखेंगे थोड़ी देर तो ये ऑन हो गया। अभी बैटरी लो है इसकी। और ये है आपका फ्रंट डिस्प्ले। अगर आप इसे सेल्फी में यूज़ करना चाहें तो इसका मोड आप चेंज करें, चेंज करके मैं आपको दिखाता हूँ। बैटरी लो है इसलिए हो सकता है कि ज़्यादा, हाँ ये ऑन हो गया है। ये सेल्फी में अगर आप यूज़ करना चाहें तो ये आपको एक छोटू सा डिस्प्ले यहाँ पे दिया हुआ है, जिसे आप अपने आप को इसमें देख सकते हैं। आप सेल्फी में इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी मैं इसको कैमरे को अभी ऑफ कर रहा हूँ क्योंकि बैटरी ज़्यादा है नहीं। कैमरा ऑफ हो गया है। इसके साथ दो बैटरी आई है, एक बैटरी इसमें लगी हुई है और बाकी दूसरी बैटरी अभी चार्जिंग पे मैंने लगाई हुई है। तो इसको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ आपको कि बैटरी किस तरह की है। सबसे अच्छी बात है इसमें कि दो बैटरी आ रही है, क्योंकि दो बैटरी के होने से आपको जैसे लॉन्ग ड्राइव पे आप जा रहे हैं या लंबा कुछ ब्लॉगिंग कर रहे हैं तो उसमें एक बैटरी आप चार्ज करके स्पेयर में रख सकते हैं, और जैसे ही एक डाउन हो जाएगी तो आप दूसरा वाला लगा के फिर पहले वालों को आप चार्जिंग पे लगा सकते हैं। पावर बैंक आप ले लीजिए एक, पावर बैंक से बहुत ही आसानी से मतलब ईजिली चार्ज हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती पावर बैंक से, और आप ट्रैवलिंग में भी आप इसको चार्ज कर सकते हैं। ये बैटरी है छोटा सा, ऐसा ही सेम एक और बैटरी है जो कि चार्ज पे लगा हुआ है। तो इसकी प्राइस की बात कर ली हमने, आपको अनबॉक्सिंग करके मैंने दिखा भी दिया कैमरा, इसकी एसेसरीज सारी बता दी। इसका जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जो मैं इसको एक महीना यूज़ करते हुए हो गया, वो भी काफ़ी अच्छा है। मतलब मेरी माने तो आप ये कैमरा आंख बंद करके ले लें, क्योंकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम होने वाली है नहीं। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बाकी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि आप लोग आते हैं, कुछ लोग आप में ऐसे हैं जो आते हैं वीडियो देखते हैं चले जाते हैं, तो उन लोग से मेरा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक करें और बेल आइकन को भी हिट करें, ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की अपडेट्स आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलते हैं फिर, जय हिंद।